Hello students, welcome to in my channel smart study. Students, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर दो करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है गणित। बेटा ये वर्कशीट 15 सितंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट संख्याओं की जानकारी। प्रिय छात्रों, आपने अपने आसपास बहुत सी वस्तुएं देखी होंगी, क्या सभी एक जैसी होती हैं या इनमें कुछ अंतर है? आइए आज संख्याओं की तुलना के बारे में सीखें। तो बच्चे आज हम क्या सीख रहे हैं? संख्याओं की तुलना के बारे में। इन तीनों बच्चों में से किसकी ऊंचाई सबसे ज़्यादा है? इन तीनों बच्चों में से किसकी ऊंचाई सबसे कम है? तो देखो बेटा, इसकी ऊंचाई क्या है? सबसे ज़्यादा है। तो राजेश की ऊंचाई क्या है बेटा? सबसे ज़्यादा है। और सबसे कम किसकी ऊंचाई है? इसकी ऊंचाई सबसे कम है। अजय की ऊंचाई सबसे कम है। तो ये हमने इनकी ऊंचाई की तुलना की है। आगे देखिए, क्रियाविधि की तुलना कैसे की जाती है बेटा, इसके बारे में हम समझते हैं। आइए संख्याओं की तुलना करें। संख्या दो चार दो हज़ार चार सौ अड़तीस और नौ सौ सैंतालीस की तुलना करें। हमें किसकी तुलना करनी है? दो हज़ार चार सौ अड़तीस और नौ सौ सैंतालीस की तुलना करनी है। इनमें से कौन सी संख्या बड़ी है? तो बेटा इन दोनों में से हमें पता लगाना है कि कौन सी संख्या बड़ी है। तो देखिए क्या होगा, दो हज़ार चार सौ अड़तीस चार अंकों की संख्या है, है ना। ये कितने अंकों की संख्या है? चार अंकों की। जबकि नौ सौ सैंतालीस कितने अंकों की संख्या है? तीन अंकों की संख्या है। तो हमें पता चल गया इसका उत्तर क्या है बेटा, दो हज़ार चार सौ अड़तीस संख्या क्या है? बड़ी है, क्योंकि देखो एक दो तीन चार अंकों की संख्या और ये कितने अंकों की संख्या है? तीन अंकों की संख्या है। आगे देखिए स्टूडेंट क्या दिया गया है, यदि अंकों की संख्या समान हो। अभी तो अंकों की संख्या क्या थी, एक तरफ चार थी और एक तरफ तीन थी, तो हमें पता चल रहा था। लेकिन अब कह रहे हैं कि अगर छः हज़ार सात सौ अट्ठानवे और सात हज़ार आठ सौ बावन में से कौन सी संख्या बड़ी है? दोनों ही संख्या चार अंकों की है बेटा। देखो इसमें भी चार है, छः सात नौ आठ, और इसमें भी सात आठ पाँच दो, दोनों में ही कितने अंक हैं टोटल? एक दो तीन चार, दोनों में ही टोटल कितने अंक हैं? चार। तो चार अंकों की संख्याओं में हजार के अंक की तुलना करेंगे। तो इसमें क्या करेंगे बेटा, इसमें सिर्फ हम हजार के अंक की तुलना करते हैं सबसे पहले। जैसे कि देखो इसमें हजार नंबर पे देखो इकाई ढाई, देखो इसमें मैं यहाँ पे लिख कर दिखाती हूँ पहले आपको। देखो ये ये संख्या है, तो बेटा ये नंबर हो गया इकाई ढाई सैकड़ा और हजार, ठीक है। सबसे पहले कौन सा आता है? इकाई ढाई सैकड़ा और हजार। तो हम क्या करेंगे बेटा, इसमें हम हजार के अंक की तुलना करते हैं पहले, जैसे कि छः और यहाँ पे क्या हो जाएगा सात। तो अब इन दोनों में से बड़ा कौन है बेटा? तो सात इसके अंदर से बड़ा है। तो बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी? बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी?
सात हज़ार आठ सौ बावन क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। और जो बड़ा होता है उसकी तरफ हम इस तरह से, अगर ये निशान बड़ा है तो हम इसकी तरफ बेटा ये निशान लगाएंगे। देखिए यदि हज़ार का अंक समान हो तो, अब देखो अगर हज़ार का अंक समान हो जाता है तब हम क्या करेंगे, तो देखिए छः नौ सात आठ छः चार आठ नौ, इन दोनों में देखो छः का दोनों क्या है, समान है। अब उसके बाद हम सेकंड नंबर सैकड़ा का नंबर ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे, सैकड़े का नंबर ले लेंगे। तो देखिए सैकड़े का नंबर लेने से क्या होगा, अब इसमें कितना नंबर आया नौ और इसमें कितना नंबर आया चार। आपको समझ में आ रहा है? तो एक बार देखिए ध्यान से हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। छः नौ सात आठ, एक नंबर ये है और दूसरा नंबर क्या है छः चार आठ नौ। तो दोनों ही एक तो चार नंबर की संख्या है। इसके अलावा दोनों में जब हज़ार की बात करिए, हज़ारवां नंबर जो आ रहा है दोनों में सेम है। अब हम लेते हैं सैकड़े का नंबर, तो सैकड़े में बड़ा कौन सा है नौ, तो बड़ा कौन सी संख्या हो जाएगी छः हज़ार नौ सौ अठहत्तर की संख्या क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। यदि अंकों की संख्या समान हो तो बाईं तरफ से अंकों की तुलना करते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, अगर अंकों की संख्या समान हो तो हम कहाँ से शुरू करते हैं, बाईं ओर से, यहाँ से हम शुरू कर देते हैं अंकों की संख्या। पहले सैकड़ा, फिर हज, फिर क्या, पहले सॉरी पहले हज़ार, फिर सैकड़ा, उसके बाद दहाई, ठीक है, उसके बाद में एक करेंगे, ठीक है। जैसे जैसे अंक, अगर इसके अलावा हमारा लाख होगा तो हम और भी आगे से शुरू कर देंगे। तो आइए देखते हैं इसके आंसर्स बेटा, क्या क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। संख्याओं की तुलना करते हुए रिक्त स्थान पर उचित निशान लगाइए। तो आइए करते हैं बेटा ये आंसर हम कि क्या दिया गया है, देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए क्या दिया गया है, संख्याओं की तुलना करनी है बेटा। तो इन दोनों में से बड़ा कौन है, तो हम देखते हैं कि देखो ये नौ है और ये क्या है पाँच, तो बड़ा कौन सा हो जाएगा ये जो ग्रेटर देन होता है उसकी तरफ बेटा हम जो माउथ है, ये माउथ होता है इसको ओपन रखते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये बड़ा होगा और ये छोटा होगा। अब देखिए नेक्स्ट में देखो यहाँ पे चार अंक है और यहाँ पे तीन अंक है, तो बिग कौन सा हो जाएगा, चार अंक वाला क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोनों में ही तीन अंक है, ये देखो पाँच और ये पाँच क्या है, सैकड़ा सेम है, दोनों में सैकड़े तीन तीन अंक है, दोनों में कितने अंक है, तीन तीन अंक है। उसके अलावा क्या है, पहला पाँच है, यहाँ दोनों में पाँच है। तो अब हम दूसरा नंबर दहाई का अंक देखेंगे, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे नौ, तो बड़ा कौन सा हो जाएगा ये। अब देखते हैं नेक्स्ट, देखो ये भी क्या है, तीन अंक है और ये भी तीन अंक है। तो पहले हम सैकड़ा देखते हैं, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे सिक्स है, ये दोनों कट जाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे एट है, यहाँ पे भी एट है, उसके बाद यहाँ थ्री है, यहाँ थ्री है। तो बेटा जब ऐसा आता है, जब ये दोनों नंबर बराबर है तो हम किसका निशान लगाएंगे, बराबर का, ठीक है स्टूडेंट। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन होता है। और अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन कह दीजिए इसे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो क्या दिया गया है।
देखिए यहाँ पे क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, निम्नलिखित संख्याओं की तुलना करें, आरोही व अवरोही क्रम में लगाएं। तो बेटा आरोही क्रम क्या होता है, जब हम किसी नंबर को छोटे से बड़ा लिखते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, आरोही नंबर। जैसे कि अगर किसी नंबर को हम दो, तीन, चार, पाँच करके लिख रहे हैं तो हम बढ़ते क्रम में लिख रहे हैं ना, तो उसे हम क्या कहते हैं, आरोही क्रम। तो हम इसे आरोही क्रम में लिखेंगे, सबसे छोटे को हम सबसे पहले लिखेंगे। तो इसके अंदर सबसे छोटा कौन सा है बेटा, एटी फाइव, पिचासी नंबर इसके अंदर क्या है, सबसे छोटा है। उसके बाद आ जाएगा छः सौ पिचासी, उसके बाद क्या आएगा नौ सौ सॉरी छः सौ पचानवे, उसके बाद क्या आएगा चार हज़ार आठ सौ पिचहत्तर, और उसके बाद क्या आएगा चार हज़ार चार हज़ार नौ सौ अट्ठानवे। तो ये होगा आरोही क्रम। देखो बढ़ रहे हैं ना नंबर, पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, इसको ऐसे अरेंज करना है। अब हम करते हैं अवरोही नंबर। अवरोही क्रम में बेटा उल्टा होता है, जो सबसे बड़ा होता है वो सबसे पहले आता है और जो लास्ट का जो लास्ट में आता है वो सबसे छोटा होता है। तो आइए इसी इन्हीं नंबर को अब हम अवरोही क्रम में लगाते हैं। तो क्या हो जाएगा, पहले बेटा फोर नाइन नाइन, चार हज़ार नौ सौ अठानवे सबसे बड़ा है, सबसे पहले आएगा। उसके बाद में चार हज़ार आठ सौ पिचहत्तर आएगा, उसके बाद छः सौ पचानवे, उसके बाद छः सौ पिचासी और सबसे लास्ट में क्या होगा बेटा, पिचासी। तो हर नंबर के बाद बेटा कोमा भी लगा दीजिएगा, जिससे कि क्या हो, नंबर मिक्स ना हो। ठीक है स्टूडेंट, तो बेटा आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। Thank you students.